आज मैं यहां पर आया हूँ राजनगर थाने में आईटी में भाग किये और बेल्ट्राउन की और ग्रह वे भाग किये एक योजना चल रही है प्रतिरिक थाने में चल रही है बिहार के सभी एक हजार से अधिक पुलिस थानों और ओपीज में सीसी टीवी कैमरा लगाये गए हैं पिछले कुछ सालों में पिछले लगबग दो सालों में मानिये और अभी फेस्टू में उनमें सीसी टीवी कैमरा की संख्या बढ़ाई जा रही है और अत्रिक कैमरा लगाये जाने के साथ पुराने कैमरों में माइक लगाये जा रहा है ता स्टोरिज इस सारे सीसी टीवी के फुटेज का और रिकॉर्डिंग का रखने का काम हो रहा है तो वो काम बिहार में टाटा एडवांस सिस्टम्स जो की एक रेपुटेट देश की कमपनी है उसके द्वारा किया जा रहा है और सभी थानों में काम चल रहा है तो इसी कारे का हम लोग निरिक्षन करने के लिए आज यहां हैं इसका जायजा लेने के लिए यहां हैं मेरे साथ दहिनी तरफ अब देखेंगे तो टाटा एडवांस सिस्टम्स के वाइस प्रेजडेंट श्री कैरियपपा आये हुए हैं जो बैंगलोर से इसी काम के लिए पधा रहे हैं तो इनके द्वारहीनी के नेटरतों में ये कारिय अनजाम दिया जा रहा है ये अजनसी की भूमी का निभा रहे है और कारिय की सुईकरती दो है है cabinet से अप्रू हुआ है यह कारे चल रहा है और मैंने यहां पर आके देखा तो यहां पर इस थाने के अगर मैं आपको आंक्रे बताऊं तो यहां पर कुल बारह कैमरा लगे हुए हैं जिसमें हिक विजन के नौ है और इस पर्श के फिर में कैमरा हैं पीटीजिट कैमरा भी है एक जो सामने लगा हुआ है जो पैन करके चारों तरफ लेता है माइक लगने की प्रक्रिया में है छे माइक लगने है पूर एक और इसमें तीन के विए का सोलर यूपीएस लगा हुआ है और इस्टेबलाइजर भी पांच के विए का लगा हुआ है ताकि जितनी भी घटना हैं उनको रिपॉर्ट किया जा सके तो जैसे आप देखेंगे यह आंकड़े यहां पर दिखाए हैं जिसमें पिछले कुछ समय में इसकी पर्फॉर्मेंस 99.98% रही है 99.98% का अर्थ हुआ कि अगर 10,000 घंटे सिस्टम चला तो 10,000 घंटे में सिर्फ 2 घंटे कुछ कमी हुई तो यह एक अच्छी बात की ओर संकेत करता है और यह जो यहां पर हमारा नेटवर्क वीडियो रिकॉर्डर है इसमें बहुत सारे एनलिटिक्स भी अवेलिबिल है जैसे ही कोई मोशन होता है कैमरे के सामने वो तुरंत रिकॉर्डिंग हो जाती है आप उसकी अनालिसिस कर स कर सकते हैं कब-कब भुआ उसको पीछे जाके देख सकते हैं तो इस के करांड पुलिस के प्रती जो जनता की बहावना है उसमें भी बहुत अभी व्रत्धी हुई है् विश्वास की भावना में व्रत्धी हुई है पुलिस को भी बहुत सारा lag मिल रहा है से थाना प्रभारी स्वेर्म अभी हमको बता रहे थे zerवए जी के अब इनके पास भी है कि यदि कोई मानने लिद्य किसी ने आकर के यहां कुछ ऐसी वैसी हरकत की तो तुरंत रिकॉर्ड है और वो बन जाता है हर चीज का CCTV फुटेज बन रहा है तो इसी के क्रम में हम लोग यहां आए थे मैं इसके पहले अमदोवनी का जो अनुसूचित जाती थाना है उसमें भी देख करके आ रहा हूँ वहां पे भी सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है और उसमें एडिशन का काम वहां भी चल रहा है और निर्बाद रूप से चल रहा है कोई समस्या नहीं है कल मैंने दर्भंगा में दर्भंगा महिला थाना देखा था और बहादुर थाना देखा था तो मुझे संतोश हुआ देख करके और काफी जानकारी भी मिली जैसे कि इसका सौफ़एर किस तरह काम करता है इसकी यूपियस किस तरह काम करता है उसमें समस्याइं कब-कब आती अनका निराक्रण करने का प्रोटोकॉल, Tata Advanced Systems ने किस प्रखार कर रखा है, और जो हार्डिस्क हैं, उनका कन्फिगुरेशन किस प्रखार से है, जो उसमें एडमिन राइट्स हैं, उनका किस तरह से बाटा हुआ है, जैसे ही, इस सिस्टम के एडमिन स्वेम एस पी साहब हैं, और इस तरह की बाते हैं तो उनमें हम लोग फाइन ट्यूनिंग जहां जहीं कोई सुधार की गुंजाईश होगी तो पुलिस मुख्याले और ग्रह विभाग के साथ हम लोग उसमें समन्वे करके फाइन ट्यूनिंग का काम भी कर सकेंगे तो बहुत सारे इंपुट्स भी उस विभिन अन्य परिसरों में लग रहे हैं लग चुके हैं जैसे कोर्ट परिसरों में लग चुके हैं वहां पे भी उनको बढ़ाने का काम होना है माननी हाई कोर्ट में भी ये कारे चल रहा है सचिवाले में भविश्य में होने की बात है आप में सुना होगा स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो उन जिन शहरों में स्मार्ट सिटी का कारे चल रहा है, सरकार में वहां पे भी ये सर्विलेंस कैमराज लगाए जा रहे हैं, आने वाले दिनों में अन्य स्थानों पे भी चरण बद्ध तरीके से ये कारे होगा धीमे-धीमे, अभी तकाल तो योजना में श्रीक्रती नहीं है, परन्तु ये आगे जैसे जैसे आवशक्ता के अनुसार इसमें व्रध्य होती जाएगी,